स्टूडेंट्स, तो आज हम पढ़ने वाले हैं class 9 science का chapter number 2 Is Matter Around Us Pure के इंटेक्स्ट सॉल्यूशंस। अगर आपने इस चैप्टर की एक्सप्लेनेशन ना पढ़ी हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको playlist मिल जाएगी, आप जाके पढ़ सकते हैं। अब हम स्टार्ट करते हैं इंटेक्स्ट सॉल्यूशंस। तो पहला है हमारे पास question, what is meant by a substance. Substance का क्या मतलब होता है? Substance is made up of only one type of particles. These particles may be atoms or molecules. Substances ना एक ही टाइप के पार्टिकल से बना होता है और वो पार्टिकल्स क्या होते हैं हमारे एटम्स और molecules. For example, silver is made up of only silver atoms. जो सिल्वर होता है वो खाली सिल्वर के एटम से ही बना होता है। ठीक है, तो ये हमारा एक सब्सटेंस हो गया। मॉलिक्यूल्स की बात करते हैं तो water is made up of only water molecule. जो वाटर होता है वो खाली वाटर मॉलिक्यूल से ही बना होता है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। ठीक है, H two O. Second question पे चलते हैं। List the point of the difference between homogeneous mixtures and heterogeneous mixtures. ठीक है, तो हमें पॉइंट्स लिखने हैं इसके और दोनों में डिफरेंस बताना है। तो पहला पॉइंट है it has a uniform composition. Homogeneous हमने क्या पढ़ा था कि अगर हम पानी और, अ, अ, शुगर को एक साथ मिक्स कर देते हैं तो अगर हम उसका एक सिप लेंगे तो सेम टेस्ट आएगा, अगर हम दूसरा टेस्ट, अ, दूसरी सिप लेंगे तो दूसरा भी सेम ही टेस्ट आएगा। ऐसा नहीं है कि दोनों का टेस्ट अलग-अलग आएगा कि ऊपर से लेंगे तो अलग टेस्ट आएगा, नीचे से लेंगे तो अलग टेस्ट आएगा, नहीं, उनका सिमिलर टेस्ट होगा, सेम टेस्ट होगा। ठीक है, तो ये होते हैं हमारे होमोजीनियस मिक्सचर्स। और हेट्रोजीनियस मिक्सचर है it does not have a uniform composition. तो हेट्रोजीनियस का कोई ऐसा यूनिफॉर्म कंपोजिशन नहीं होता, कोई सिमिलर टेस्ट नहीं होता है। ठीक है, इसका सेकेंड पॉइंट है it has no physical boundaries of separation between the various constituents. तो इसका क्या मतलब है कि अगर हमने पानी और चीनी को एक साथ मिक्स किया तो क्या आपको पानी अलग और चीनी अलग दिखाई देगी? नहीं दिखाई देगी। That means उनकी कोई फिजिकल, अ, विजिबल बाउंड्रीज नहीं होती है सेपरेशन की। लेकिन हेट्रोजीनियस की बात करें तो उसमें विजिबल बाउंड्रीज होती हैं। अगर आप नमक और, अ, सैंड को एक साथ मिक्स कर दोगे तो सैंड जो है थोड़ी देर में वो नीचे बैठ जाएगी, तो that means वो दोनों अलग-अलग हमें दिखाई दे रहे हैं, मतलब उनकी बाउंड्रीज विजिबल हैं सेपरेशन की। ठीक है, थर्ड पॉइंट है हमारा the constituents of homogeneous mixtures can not be seen easily. हम पानी और चीनी को, जो चीनी हमने मिक्स की है पानी के अंदर, हम उसको ईजिली नहीं देख सकते हैं। They consist of one phase, for example sugar and water. अगर हमने च-, पानी को, पानी में शुगर को मिक्स कर दिया है तो हमें तो चीनी अलग दिखाई देगी ही नहीं, पानी अलग चीनी अलग तो दिखाई देगा ही नहीं, दोनों मिक्स दिखाई देंगे। तो इसका मतलब उनका एक ही फ्रेज होता है, वो है मिक्स फ्रेज। ठीक है, the constituent of the homogeneous mixtures can usually be seen easily. Homogeneous heterogeneous mixtures में क्या होता है कि वो ईजिली अलग-अलग दिखाई देते हैं, उनका एक फ्रेज नहीं होता है, उससे ज़्यादा फ्रेजेस होते हैं। For example mixture of sand and water. ठीक है, कि पानी हमें अलग दिखाई देगा और सैंड हमें अलग दिखाई देगी, मतलब हम उसे ईजिली देख सकते हैं हेट्रोजीनियस मिक्सचर्स को। होमोजीनियस में हम नहीं देख सकते अलग अलग। फोर्थ पॉइंट है their components can not be separated by the filtration. हम फिल्ट्रेशन की हेल्प से पानी और शुगर को अलग अलग नहीं कर सकते हैं। इसमें हम डेस्टिलेशन, सिंपल डेस्टिलेशन मेथड हम लगाएंगे तो हम उनको अलग अलग कर सकते हैं, ठीक है। और हेट्रोजीनियस मिक्सचर्स की बात करें तो हम उसे फिल्ट्रेशन से अलग कर सकते हैं, क्योंकि पानी और जो हमारा शुगर है, सॉरी सैंड और जो पानी है उसको हम फिल्ट्रेशन से सेपरेट कर सकते हैं, लेकिन पानी और चीनी को हम सेपरेट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गए हमारे फोर पॉइंट्स जो कि हमने बता दिए। अब थर्ड क्वेश्चन है differentiate between the homogeneous and heterogeneous mixtures with examples. तो होमोजीनियस और हेट्रो हेट्रोजीनियस मिक्सचर्स जो है एग्जांपल्स के साथ हमें उनका डेफिनेशन लिखनी है। तो होमोजीनियस है कि homogeneous has no visible boundaries of separation between the substances, it is in the uniform composition. Homogeneous mixtures जो होते हैं उनकी कोई विजिबल बाउंड्रीज नहीं होती है और उनका कोई यूनिफॉर्म कंपोजिशन होता है, उनका सिमिलर टेस्ट होता है और अलग-अलग हमें चीनी और शुगर दिखाई नहीं देते हैं। सो that means कि उनका कोई विजिबल बाउंड्रीज नहीं है और उनका टेस्ट भी सिमिलर है, दैट मीन्स यूनिफॉर्म कंपोजिशन है। For example mixtures of salt in water, sugar in water, copper sulphate in water and iodine in alcohol etcetera, ठीक है। तो यही हमने ऊपर जो डिफरेंस किया हमने उसमें भी यही चीज़ बात की थी, है ना। हेट्रोजीनियस में भी आप सिमिलर लिख सकते हो कि heterogeneous mixtures has a visible boundaries होती है हेट्रोजीनियस में, मतलब उल्टा उल्टा करना है आपको होमोजीनियस मिक्सचर का, इसकी विजिबल बाउंड्रीज होती है और नॉन यूनिफॉर्म कंपोजिशन हो जा होता है कि हम पानी को पानी में अगर सैंड को मिलाएंगे तो वो दोनों अलग-अलग हमें दिखाई देंगे, ठीक है, और नॉन यूनिफॉर्म कंपोजिशन उनका होता है। For example mixtures of sand in water, chalk in water, water flour in water और ऑयल एंड वाटर एसेट्रा। तो ये सारी चीज़ें हमें अलग-अलग सेपरेट दिखाई देगी, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन है how are a sol solution a solution और a suspension different from each other. तो हमें इनका डिफरेंस लिखना है और मैंने प्रॉपर्टीज़ के साथ इनका डिफरेंस लिखा है, ठीक है। तो आप ऐसे लिखोगे तो आपको फुल मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। तो पहला है हमारा true solution, colloidal solution and suspension. तो इसका इस क्वेश्चन का मतलब है कि इन दोनों में, इन तीनों में हमें डिफरेंस बताना है, ठीक है। तो पहले इसका मीनिंग समझ लेते हैं। मीनिंग मैंने नीचे लिख दिया है। तो मीनिंग है ट्रू सॉल्यूशंस क्या होते हैं, are the type of the mixtures, एक मिक्सचर्स होते हैं जिसमें सॉल्यूट और सॉल्वेंट जो है वो प्रॉपरली मिक्स्ड होते हैं एक लिक्विड स्टेट में, ठीक है। लिक्विड स्टेट में वो अच्छे से मिक्स्ड हो जाते हैं। कॉलोइडल सॉल्यूशन क्या होता है, जिसके टाइनी पार्टिकल्स जो होते हैं सॉल्यूट के वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं लिक्विड फ्रेज में, ठीक है। और हमारे सस्पेंशन क्या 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 मतलब होता है कि ये मिक्सचर्स होते हैं जिसके अंदर सॉल्यूट जो होते हैं वो डिजॉल्व नहीं हो पाते, वो ऊपर फ्लोट करने लग जाते हैं, फ्रीली वो फ्लोट करते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा सस्पेंशन। अब इसके एग्जाम्पल्स भी पढ़ लेते हैं। एग्जाम्पल क्या है हमारा टाइनी सॉरी ट्रू सॉल्यूशंस का वो है शुगर सॉल्यूशन इन वाटर, पानी को चीनी, आ, पानी में चीनी को मिलाओगे, ठीक है। कॉलोइडल सॉल्यूशन का एग्जाम्पल क्या होगा, स्ट्रैचा को डिसॉल्व करोगे वाटर में, ठीक है। सस्पेंशन का हो गया कि वाटर में सॉइल को डिसॉल्व करोगे तो सॉइल ऊपर पर अलग अलग हमें सेपरेट दिखाई देगी, ठीक है। तो ये हो गए एग्जाम्पल्स। अब हम बात करते हैं पार्टिकल के साइज़ की, कि इनके पार्टिकल्स का साइज़ कितना होता है। ट्रू सॉल्यूशन के बात करें तो ट्रू से आपने पानी में शुगर को मिक्स किया तो शुगर के पार्टिकल्स जो हैं वो पानी में अच्छे से मिक्स हो गए। अब आपको शुगर के पार्टिकल्स तो दिखाई देंगे नहीं पानी के अंदर, तो that means वो पार्टिकल्स बहुत ही ज़्यादा छोटे होते हैं, वन नैनोमीटर से भी ज़्यादा छोटे होते हैं, ठीक है। कॉलोइडल सॉल्यूशन की बात करें तो वो ट्रू सॉल्यूशन और सस्पेंशन के बीच का होता है कि वो वन नैनोमीटर से ज़्यादा और सौ हंड्रेड नैनोमीटर से कम होता है, मतलब दोनों के बीच का होता है। और सस्पेंशन की बात करते हैं तो वो हंड्रेड नैनोमीटर से बड़ा होता है, ठीक है। इनके अपीयरेंस की बात करें तो वाटर में हमें शुगर बहुत ही ज़्यादा क्लियर दिखाई देती है, ट्रांसपेरेंट हमें दिखाई देती है, और कॉलोइडल सॉल्यूशन जो होता है वो ट्रांसलूसेंट होता है, और सस्पेंशन की बात करें तो ओपेक होता है, ठीक है। इनकी नेचर की बात करते हैं तो आपको ट्रू सॉल्यूशन तो पता है ही कि वो होमोजीनियस होता है। कॉलोइडल सॉल्यूशन की बात करें तो हेट्रोजीनियस होता है, और सस्पेंशन तो हेट्रोजीनियस होता ही है, राइट। बात करते हैं फिल्ट्रेशन की। ट्रू सॉल्यूशन जो होता है उसमें it is a simple smooth through a through a parchment and filter paper as well. तो फिल्ट्रेशन जो ट्रू सॉल्यूशंस होते हैं उनको हम सिंपली वो फिल्टर पेपर से वो बाहर निकल जाता है बहुत सिंपली और स्मूथली। और पार्च पार्चमेंट पेपर का मतलब होता है जो शीप और गोट की जो स्किन होती है ना, उसे उससे है ना एक शीट प्रिपेयर कर करी जाती है लिखने के लिए, ठीक है। और अगर हम अब बात करते हैं कॉलोइडल सॉल्यूशन की, कॉलोइडल सॉल्यूशन में क्या होता है कि particles of the colloidal solution do not diffuse और pass through the parchment paper but it is easy through the filtration paper. मतलब पार्चमेंट पेपर के जो होल्स होते हैं ना वो बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं, तो उसमें से तो वो बाहर निकल नहीं पाता, लेकिन फिल्ट्रेशन पेपर से वो ईजिली बाहर निकल जाता है क्योंकि इतने छोटे होते हैं उसके पार्टिकल्स, ठीक है। और अगर हम सस्पेंशन की बात करते हैं तो पार्टिकल्स जो होते हैं वो पास नहीं हो पाते हैं फिल्ट्रेशन पेपर से या फिर पार्चमेंट पेपर से, ठीक है। तो ये बात हो गई फिल्ट्रेशन की। अब है सेडिमेंटेशन की बात। सेडिमेंटेशन क्या होता है पहले मैं आप ये बताऊँ। सेडिमेंटेशन होता है कि जो पार्टिकल्स होते हैं उसको हम कैसे सेपरेट कर सकते हैं, लिक्विड में से हम सॉलिड को सेपरेट कर सकते हैं, तो ऐसा हमें दिखाई देता है the process of the particles जिसके अंदर जो होता है सॉलिड जो है वो लिक्विड से सेपरेट हो जाता है और हमें दिखाई देने लग जाता है, ठीक है। तो ट्रू सॉल्यूशंस में क्या होता है, वो दोनों तो सेपरेट हमें दिखाई नहीं देते, तो will not sediment.
और अगर हम सस्पेंशन की बात करते हैं तो पार्टिकल्स विल गेट सेडिमेंट, वो अलग अलग हमें दिखाई देता है, पानी और सैंड अलग अलग दिखाई देता है। लेकिन अगर हम कॉलोइडल सॉल्यूशन की बात करते हैं, जो पार्टिकल्स होते हैं कॉलिड होते हैं, वो भी सेडिमेंट नहीं होते हैं, ठीक है, वो हमें अलग अलग दिखाई नहीं देते हैं, ठीक है। अब हम पार्टिकल्स की विजिबिलिटी की बात करते हैं, तो इस पानी में हम शुगर को मिलाएंगे तो क्या आप शुगर के पार्टिकल्स को देख पाओगे? नहीं देख पाओगे, नेकेड आई से तो बिल्कुल भी देख नहीं पाओगे, वो इनविजिबल हो जाएंगे, ठीक है। और सस्पेंशन की बात करते हैं तो आप अलग पानी और सैंड को अलग अलग देख सकते हो, तो नेकेड आई से आप देख सकते हो, as well as electron microscope से भी आप देख सकते हो, ठीक है। अब कॉलोइडल सॉल्यूशन की बात करते हैं, इसमें क्या होता है कि पार्टिकल्स आर विजिबल, ये विजिबल होते हैं इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से आप देख सकते हो, लेकिन नेकेड आई से आप उसे नहीं देख सकते उनके पार्टिकल्स को, कॉलोइडल सॉल्यूशन के पार्टिकल्स को, ठीक है। अब करते हैं टिंडल इफेक्ट। ये क्या, इसके अंदर क्या होता है कि ट्रू सॉल्यूशंस जो होते हैं वो टिंडल इफेक्ट दिखाते हैं। टिंडल इफेक्ट जो होता है वो कॉलोइडल सॉल्यूशन में भी दिखता है और जो पार्टिकल्स टिंडल इफेक्ट में भी शो होते हैं, सस्पेंशन में भी शो होते हैं और ट्रू सॉल्यूशन में भी शो करता है हमें और कॉलोइडल सॉल्यूशन में भी हमें शो करता है वो, ठीक है। तो मतलब कि अब आप देखो ट्रू सॉल्यूशन तो नॉर्मल हो गया, पानी और पानी और चीनी का, ठीक है। और सस्पेंशन की बात करते हैं तो पानी और सैंड का आप एग्जाम्पल लेके आप लिख सकते हो। कॉलोइडल के एग्जाम्पल की बात करते हैं तो ये दोनों के बीच का होता है, जैसे उनके पार्टिकल्स का साइज इन दोनों के बीच का होगा, ठीक है, वैसे ही ये होता है। हम इसको नेकेड आई से नहीं लिख सकते, देख सकते हैं, लेकिन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से देख सकते हैं। तो आप ये नाइन पॉइंट्स थे हमारे, आप इसमें से कोई से भी लिख सकते हो, फाइव सिक्स, ठीक है, जो भी आपको याद रहते हैं। आप चलते हैं नेक्स्ट पे, कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन। तो मैंने आपको बोला था कि मैं न्यूमेरिकल्स हम क्वेश्चंस के साथ पढ़ेंगे, ठीक है, अच्छे से पढ़ेंगे। तो पहला हमें, पहला इसके तीन फॉर्मूलेज हो रहा होते हैं सॉल्यूशन के, कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन के। अगर हमें मास दे रखा हो और हमें मास परसेंटेज कैलकुलेट करनी हो तो हम ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे, mass of solute upon mass, mass of solution into hundred. Mass by volume percentage, अगर हमें मास दे रखी हो और हमें वॉल्यूम परसेंटेज निकालनी हो क्वेश्चन में तो हम क्या करेंगे कि mass of solute upon volume of the solution into hundred, ठीक है। अगर हमें वॉल्यूम दे रखी है और हमें वॉल्यूम परसेंटेज निकालनी है तो हमें वॉल्यूम ऑफ द सोल्यूट चाहिए and volume of the solution into hundred, तो हम इस फॉर्मूले से यूज़ करेंगे। अब करते हैं एग्जाम्पल। ये बुक में हमें एग्जाम्पल दे रखा है, पहले इसे सॉल्व करेंगे, फिर जो हमें इंटेक्स्ट क्वेश्चन में दे रखा है क्वेश्चन वो सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो इसमें क्या दे रखा है, a solution contain 40 gram of the common salt in 320 gram of water, calculate the concentration in terms of mass by mass percentage of a solution. इसमें क्या लिखा है, एक सॉल्यूशन जो है ठीक है, हम ये करते हैं कि एक सॉल्यूशन जो है उसमें 40 ग्राम का जो है कॉमन सॉल्ट है 320 ग्राम ऑफ वाटर में, तो वाटर जो है वो 320 ग्राम ज़्यादा है, तो दैट्स मीन्स कि वो हमारा सॉल्वेंट है। अगर हम सॉल्ट जो हमें 40 ग्राम दे रखा है वो कम है तो वो हो गया हमारा सॉल्यूट। तो हमें दे रखा है mass of the solute and mass of the solvent, ठीक है, हमें ये गिवन है। अब हमें पता है कि मास ऑफ द सॉल्यूशन, अब हम मास वाला फॉर्मूला लगाएंगे, ठीक है, अब हम लगाएंगे मास वाला फॉर्मूला। तो पहले हमें मास ऑफ द सॉल्यूशन चाहिए, तो मास वाला फॉर्मूला क्या था कि mass of the solute and upon mass of the solution into 100, ठीक है। तो अब हमें सॉल्यूट तो पता है वो है 40 ग्राम, अब हमें सॉल्यूशन निकालना है तो सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट कर देंगे तो 40 ग्राम प्लस 320 ग्राम इज इक्वल टू 360 ग्राम, तो हमारा मास ऑफ सॉल्यूशन निकल जाएगा हमारा, ठीक है। तो इसमें क्या होगा कि अब mass of the solute upon mass of the solution, ठीक है, इंटू 100, तो 40 अपॉन 360 जो हमने निकाला इन इंटू 100, तो हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन पे। To make a saturated solution, अब हमें बनाना है एक सैचुरेटेड सॉल्यूशन जिसमें 36 ग्राम ऑफ सोडियम क्लोराइड दे रखा है, जिसको हम पानी में डिसॉल्व करेंगे, जो कि 100 ग्राम का पानी है हमारे पास। Find it concentration at this temperature, ठीक है। तो अब हमें पानी दे रखा है, मतलब सॉल्वेंट दे रखा है, वो है, अ, 100 ग्राम, और हमें जो सोडियम क्लोराइड दे रखा है वो हमें दे रखा है 36 ग्राम, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ हमें गिवन है, ठीक है, ये दोनों चीज़ हमें गिवन है। अब हमें क्या करना है कि वही mass upon, uh, mass of the solute upon mass of the solution into 100 वाला फॉर्मूला निकालना है। तो सॉल्यूट तो हमारे पास है, लेकिन हमें सॉल्यूशन निकालना होगा। सॉल्यूशन कैसे निकालोगे आप कि mass of the solvent plus mass of the solute three sixty, uh, uh, thirty six gram plus hundred gram is equals to one thirty six gram हमारा, अ, मास ऑफ द सॉल्यूशन आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे कि हम mass percentage of the solution इस फॉर्मूले में हम पुट कर देंगे, जो कि 36 ग्राम प्लस 136 ग्राम इंटू 100, तो हमारा क्या निकलेगा, मास ऑफ द सॉल्यूशन निकल जाएगा, जो कि है 26.47 ग्राम, ठीक है। तो ऐसे आपको फॉर्मूलेज, अ, क्वेश्चन सॉल्व करने हैं न्यूमेरिकल्स, ठीक है, इसके अंदर। अब हम करते हैं next question. How will you separate a mixtures containing kerosene and the petrol? Difference in their boiling point is more than, than 25 degree Celsius, which are, are miscible with each other. अब हमें, हमें दो मिक्सचर्स को ना अलग-अलग करना है, वो है केरोसिन एंड पेट्रोल, जिनका बॉइलिंग पॉइंट जो है वो 25 डिग्री से ज़्यादा है, which are miscible with each other, और दोनों बहुत ही अच्छे से एक दूसरे के साथ मिक्स है, मिसिबल लिक्विड्स हैं। तो इसको हम कैसे करेंगे? When the difference in the boiling point of two miscible liquid is 25 degree more than, than or more, they can be separated by the process of simple distillation method से हम इसे सो, अ, इन्हें अलग-अलग कर देंगे, क्योंकि इनका बॉइलिंग पॉइंट में 25 डिग्री सेल्सियस से भी ज़्यादा का डिफरेंस है, इसीलिए हम सिंपल डिस्टिलेशन मेथड हम यूज़ करेंगे। इस मेथड के अंदर क्या होता है The mixtures of kerosene and the petrol is taken in the distillation flask. हम ना मिक्सचर्स जो होता है, मिक्सचर जो होता है हमारे पास, उसे ना हम डिस्टिलेशन फ्लास्क में उसे डाल देते हैं और ऊपर वो लगा होता है थर्मामीटर, जो कि हम जब बॉईल करेंगे तो वो टेम्परेचर नापेगा, ठीक है, कि कितने टेम्परेचर पे वो मिक्सचर हीट हो रहा है। एंड अ वाटर कंडेंसर लगा होगा। तो डिस्टिलेशन फ्यूल जो, डिस्टिलेशन फ्यूल जो होगा वो होगा गर्म बर्नर से, ठीक है, उसको गर्म करेंगे हम। फिर क्या होगा, then the mixtures is heated slowly, तो मिक्सचर्स जो है वो गर्म होने लग जाएगा। The temp the thermometer should be watch, और थर्मामीटर उसके बॉइलिंग पॉइंट को चेक करता रहेगा, ठीक है, वो देख रहा होगा। जो पेट्रोल जो होगा वो वेपोराइज हो जाएगा और वाटर कंडेंसर की हेल्प से, वाटर कंडेंसर में क्या होता है, ठंडा पानी होता है, तो वेपर जो है फिर वहाँ पे ठंडे होने लगेंगे वाटर कंडेंसर में जब वो जाएगा और वो पेट्रोल बन के वो नीचे निकल जाएगा, ठीक है। और जो केरोसिन जो हमारे पास कलेक्ट बचेगा तो केरोसिन डिस्टिलेशन फ्लास्क में बच जाएगा, ठीक है। अब मैं आपको एक बार करके दिखाती हूँ इसका क्या मतलब है कि यह है डिस्टिलेशन फ्लास्क, इसमें है मिक्सचर्स, ऊपर लगा होगा थर्मामीटर और यहाँ पे जाएगा ऐसे लिक्विड जाएगा यहाँ पे, और यहाँ पे लगेगा कंडेंसर, वाटर कंडेंसर, जहाँ पे होगा कोल्ड वाटर यहाँ पे। तो यहाँ से जब वो जाएगा वेपर बन के उठ जाएगा यहाँ पे, तो यहाँ पे बन जाएगा वो पेट्रोल, वेपर बन, जो वेपर बन गया था वो पेट्रोल बन के निकलेगा और यहाँ पे वो निकल जाएगा सारा, और यहाँ पे हम उसको कलेक्ट कर लेंगे पेट्रोल को, ठीक है, हम यहाँ पे उसको कलेक्ट कर लेंगे। तो ऐसे ये प्रोसेस होता है, ठीक है। अब करते हैं next question, seven question, name the techniques to separate. अब हमें टेक्निक बतानी है, हमें कुछ आ, दे रखा है कि आप कैसे इन मिक्सचर्स को अलग कर सकते हो। तो इन टेक्निक्स टेक्निक्स बतानी है हमें कि आप कैसे इनको अलग कर पाओगे इन मिक्सचर्स को। तो पहले दे रखा है butter from the curd. Curd में से आप कैसे आप बटर को अलग कर सकते हो, कौन सा प्रोसेस है, कौन सी टेक्निक है जो हमने पढ़ी थी सेपरेश सेपरेटिंग द मिक्सचर्स वाली टेक्निक, तो उसमें से आप कौन सी टेक्निक यूज़ करोगे, बाय सेंट्रीफ्यूगेशन मेथड आप यूज़ करोगे। इसके अंदर क्या होता है कि आप कर्ड को ना बहुत ज़ोर ज़ोर से रोटेट करोगे, ठीक है, बहुत तेज़ी से आप रोटेट करोगे, तो इस मेथड को हम सेंट्रीफ्यूगेशन मेथड कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है salt from the sea water. Sea water में से हम सॉल्ट को कैसे अलग कर सकते हैं, इवेपोरेशन से अलग कर सकते हैं कि वेपर उसको हम इवेपोरेट कर सकते हैं कि हमने पानी को, जो सी वाटर था हमारे पास, उस पानी को हमने ना हीट करने को रख दिया और वो वेपर बन के पानी उड़ गया, हमारे पास क्या बच गया, सॉल्ट बच गया। तो इवेपोरेशन प्रोसेस से हम उसको अलग कर सकते हैं। और सॉल्ट को हम वैसे एक और मेथड से अलग कर सकते हैं, क्रिस्टलाइजेशन मेथड से, कि हम सी वाटर में से प्योरीफाई सॉल्ट को हम बाहर निकाल रहे हैं सेंट्रीफ्यूगेशन मेथड से। तो ये दोनों मेथड मैं सोच समझती हूँ कि इसमें यूज़ होते हैं, ठीक है।
थर्ड है कैम्फर फ्रॉम सॉल्ट। सॉल्ट में अगर हम कैम्फर को मिक्स कर दें तो कौन सा आ, कौन सा हमारे पास टेक्निक यूज़ होगी इसके अंदर? सब्लिमेशन यूज़ होगी, क्योंकि कैम्फर जो है वो तो उड़ जाएगा हमारे पास कुछ ही देर में, तो हमारे पास क्या बच जाएगा? सॉल्ट बच जाएगा। तो ये वाला सब्लिमेशन में क्या होता है कि डायरेक्ट बिना लिक्विड स्टेट में आए जो सॉलिड चीज़ है वो गैस बन के उड़ गई। अब सॉल्ट तो उड़ेगा नहीं, कैम्फर ही उड़ता है गैस बन के, ठीक है। तो इसके अंदर यूज़ होगी सब्लिमेशन वाली टेक्निक, ठीक है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पे। What type of mixtures can be separated by the techniques known as crystallization. तो क्रिस्टलाइजेशन के अंदर जो है कौन सा टाइप के मिक्सचर्स को हम सेपरेट कर सकते हैं। क्रिस्टलाइजेशन आपको पता है कि हम कोई भी सॉल्यूशन को हम एज अ प्योर सॉलिड निकालने के लिए क्रिस्टल की फॉर्म में हम उसको सेपरेट कर सकते हैं। The crystallization method is a process that separate a pure solid in a form of crystal from the solution. हम क्रिस्टल की फॉर्म में एक सॉल्यूशन में से हम प्योर सॉलिड को अलग कर सकते हैं। और इसको हम ये भी कह सकते हैं it is use to separate solid. Solid को सेपरेट करने के लिए मेथड यूज होता है जो कि लिक्विड में से हम अलग कर सकते हैं एंड ऑल्सो प्योरीफाई सॉल्ट, और हम सॉल्ट को भी प्योरीफाई कर सकते हैं, सॉलिड चीज़ को, सॉल्ट नमक को हम प्योरीफाई कर सकते हैं। तो एग्जाम्पल भी मैंने यही लिखा है कि purification of salt that we get from sea water. Sea water के अंदर से जो हमें प्योरीफाई सॉल्ट निकलता है हमारा, तो कौन सा मेथड हम यूज़ करके उसे निकालते हैं? क्रिस्टलाइजेशन मेथड, ठीक है। सेकंड दे रखा है जो एल्यूमिनियम के जो क्रिस्टल होते हैं एल्यूमिनियम के, तो उसको भी हम ऐसे ही क्रिस्टलाइजेशन मेथड से सेपरेट कर सकते हैं, ठीक है। अब ये है next question, classify the following a chemical और द फिजिकल चेंज। अब हमें कुछ दे रखा है, इनको हमें फिजिकल चेंज या फिर केमिकल चेंज हमें बताना है कि कौन इसके अंदर फिजिकल चेंज हो रहा है या फिर केमिकल चेंज हो रहा है। तो पहला दे रखा है कटिंग ऑफ ट्रीज। अब हम पेड़ों को काट देते हैं, ठीक है, पेड़ों को काट दिया तो क्या कोई केमिकल चेंज हुआ उसके अंदर? नहीं हुआ, वो फिजिकली चेंज हुआ कि बड़े बड़े पेड़ थे उनको हमने छोटा छोटा करके काट दिया उसे, तो दैट मीन्स वो फिजिकल चेंज उसके अंदर हुआ, ठीक है। सेकेंड है melting of butter in a pan. हमने पैन के अंदर बटर को मेल्ट कर दिया। बटर पहले क्या था, एक सॉलिड फॉर्म में था, जमा हुआ था, ठीक है। अब हमने उसे लिक्विड फॉर्म में कर दिया, उसे मेल्ट कर दिया, तो क्या कोई केमिकल चेंज हुआ है इसके अंदर? नहीं हुआ है, इसके अंदर सिर्फ फिजिकल चेंज हुआ है। बटर तो चेंज नहीं हुआ है ना, बटर तो बटर ही है ना, चाहे वो मेल्टिंग मेल्ट हो गया हो या मेल्ट नहीं हुआ हो, तो फिजिकल चेंज इसके अंदर हुआ है। थर्ड है रस्टिंग ऑफ अलमीरा। अलमीरा पे जंग लग जाना, ठीक है, रस्टिंग का मतलब होता है जंग लग जाना। तो अलमीरा के जो ऊपर जो था उसके ऊपर लग गया जंग, तो दैट मीन्स वो केमिकल चेंज हुआ है। वैसा तो है नहीं कि वो वापस हो जाएगा अगर हम जंग को हटा देंगे, नहीं, तो उसके अंदर हुआ है केमिकल चेंज। फोर्थ हमें दे रखा है कि boiling of water to form a steam. Steam करने के लिए अगर हम पानी को उबालते हैं तो हमने स्टीम करा उसे, ठीक है, तो दैट मीन्स वो फिजिकल चेंज हुआ है, कोई नया नया प्रोडक्ट हमें नहीं बनाया है, ठीक है, कोई नया कोई प्रोडक्ट नहीं बनाया, कोई केमिकल चेंज नहीं हो रहा है, सिर्फ पानी को हमने उबाला और वो स्टीम बन के उड़ गया।
ठीक है। Next is passing of electric current through water and water breaking down into hydrogen and oxygen gas. अगर हमने पानी में, पानी के अंदर इलेक्ट्रिक करंट को पास कर दिया तो क्या हुआ, जो पानी था वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस बन के ब्रेक डाउन हो गया, अलग अलग हो गया। तो दैट मीन्स ये केमिकल चेंज हुआ, अब पानी वापस नहीं बन सकता है। ठीक है, तो ये हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस में ब्रेक डाउन हो गया, अलग अलग हो गए। ठीक है, अब नेक्स्ट है dissolving common salt in water. अब हम पानी के अंदर कॉमन सॉल्ट जो है हमारा उसको डिजोल्व करेंगे, तो दैट मीन्स कोई केमिकल चेंज नहीं हुआ है हमारा, हम पानी को, नमक को हम वापस अलग कर सकते हैं। ठीक है, दैट मीन्स ये फिजिकल चेंज हुआ है, कोई नया प्रोडक्ट हमारा नहीं बना है। ठीक है, कोई केमिकल चेंज नहीं हो रहा उसके अंदर। नेक्स्ट है making a fruit salad with the raw fruit. हम अब हमारे पास कोई फ्रूट है, आपके पास कोई एप्पल है, अब आप उसको क्या करोगे, आप उसको आ, काट दोगे सलाद के फॉर्म में, आपने उसको काट दिया सलाद के फॉर्म में। ठीक है, तो क्या हुआ इसके अंदर, को क्या कोई केमिकल चेंज हुआ है कि इसके अंदर नहीं हुआ है, सिर्फ फिजिकली हुआ है कि हमने एक एप्पल को उसको काट दिया है छोटे छोटे पीसेस में, राइट, तो फिजिकल चेंज हुआ है। नेक्स्ट ये रखा है burning of paper and wood. अब हमने पेपर को और वुड को जला दिया, अब आप क्या वापस जले हुए पेपर को क्या आप वापस से पेपर बना सकते हो? नहीं बना सकते हो। अब जली हुई लकड़ी को क्या आप लकड़ी बना सकते हो? दैट मीन्स केमिकल चेंज हो गया, अब आप वापस लकड़ी नहीं कर सकते हो उसे, जली हुई लकड़ी को, वुड को आप वापस से वुड नहीं बना सकते हो। ठीक है, तो ये केमिकल चेंज हुआ है। अब ये लास्ट क्वेश्चन है, ये आपके लिए है question, try segregating the things around you as a pure substances और अ मिक्सचर्स। आपके आसपास जितनी भी चीज़ हैं आप उसको एज अ प्योर सब्सटेंस और मिक्सचर्स में आप डालो। तो आप ये खुद लिखोगे, मैंने थोड़ा सा लिख रखा है कि प्योर सब्सटेंसेस में वाटर हो गया, ब्रेड हो गया, शुगर हो गई, गोल्ड हो गई, तो ये हो गया प्योर सब्सटेंसेस। और मिक्सचर्स में लिख रखा है कि पेपर और मिल्क और एयर ही हमारे मिक्सचर्स हो गए। ठीक है, तो मैंने लिख रखा है, तो ये आपके लिए क्वेश्चन है कि क्या आपके लिए एज अ प्योर सब्सटेंस और मिक्सचर्स क्या क्या हैं। ठीक है, तो यहाँ पे होते हैं इंटेक्स्ट क्वेश्चंस खत्म। नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे इसके NCERT सॉल्यूशंस। ठीक है, अगर आपने, अगर आपको क्लास 9th की मैथ, साइंस और इंग्लिश पढ़नी हो और क्लास 8 की एसएसटी पढ़नी हो तो इस चैनल को कर देना सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, bye bye.